दोस्तों, रोजाना गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें।
दोस्तों, एक बार फिर से हम आपके लिए yantra india limited की न्यू भर्ती की अपडेट लेके आ चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, इस भर्ती की इंपोर्टेंट डेट जारी हो चुकी है। 1 मार्च से 30 मार्च तक आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। yantra india limited ordnance factory भर्ती की न्यू अपडेट आ चुकी है। मार्च 2023 की ये बड़ी बम्पर भर्ती की अपडेट आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, yantra india limited की ओर से न्यू नोटिफिकेशन आउट हो चुका है और ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया भी 1 मार्च से स्टार्ट होने जा रही है। 10वीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। 10वीं पास के लिए यहाँ पर सुनहरा और बड़ा अवसर निकला है। 5458 वैकेंसी जहाँ पर इसके लिए निकली है। इस भर्ती के लिए खास बात यह रहेगी कि यहाँ पर आपको कोई भी एग्जाम नहीं देना होगा और ना ही कोई आवेदन शुल्क जमा करना होगा। ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हो। मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे कि क्या यहाँ पर कैटेगरी वाइज वैकेंसीज है, क्या कंप्लीट eligibility क्राइटेरिया है, कैसे आप इस भर्ती की ऑफिशियल नोटिफिकेशन के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, कैसे आप अप्लाई कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। इस वीडियो को पूरा देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई वक्त गंवाए शुरू करते हैं yantra india limited recruitment 2023 की पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, yantra india limited ordnance factory भर्ती मार्च 2023 की अपडेट आ चुकी है। yantra india limited ordnance factory आयुध निर्माणी के अंतर्गत Trade Apprentice की पोस्ट निकली हुई है। टोटल यहाँ पर 5458 वैकेंसीज निकली है। सबसे पहले यहाँ पर इसमें 5450 वैकेंसीज निकली थी, उसमें उसके बाद में 8 वैकेंसीज इंक्रीज की गई, तो टोटल अब यहाँ पर 5458 पद है। आईटीआई अप्रेंटिस के लिए 3514 पद है, जबकि नॉन आईटीआई अप्रेंटिस के लिए भी 1944 वैकेंसीज निकली है। नॉन आईटीआई के लिए यहाँ पर ये 8 वैकेंसीज इंक्रीज की गई है। बात अगर यहाँ पर इसकी इंपॉर्टेंट डेट की की जाए तो आवेदन प्रक्रिया इस भर्ती के लिए 1 मार्च 2023 से शुरू होने जा रही है। मार्च 2023 की ये बम्पर भर्ती की अपडेट है, सीधी भर्ती की अपडेट है। लास्ट डेट ऑनलाइन आवेदन करने की 30 मार्च 2023 है। सैलरी आप नोटिस से चेकआउट कर सकते हो। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो नॉन आईटीआई अप्रेंटिस के लिए 10वीं पास अप्लाई कर सकते हैं, बिना आईटीआई के भी आप यहां पर अप्लाई कर सकते हो नॉन आईटीआई अप्रेंटिस के लिए। और जो आईटीआई अप्रेंटिस है उसके लिए 10वीं पास के साथ में आईटीआई ट्रेड सर्टिफिकेट आपसे मांगा गया है। एज लिमिट 15 से 24 वर्ष है। बात अगर यहाँ पर एज रिलैक्सेशन की की जाए तो आप इसके डिटेल नोटिफिकेशन की पीडीएफ से जल्द ही चेकआउट कर सकते हो। फीस आपको जमा नहीं करनी होगी आवेदन करते समय और एग्जाम भी नहीं देना होगा। मेरिट लिस्ट के आधार पर इसमें आपका सिलेक्शन किया जाएगा। ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हो। ऑल ओवर इंडिया से, भारत के सभी राज्यों से आप अप्लाई कर सकते हो। yantra india dot C O dot in ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है।
जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, इस भर्ती की बाकी की जानकारी के लिए आपको हमारी वेबसाइट I N D सरकारी नौकरी डॉट इन का लिंक नीचे description plus first comment box में मिल जाएगा और हमारे इस पेज पर विजिट करके इस पेज के एंड में आप देख सकते हो इंपॉर्टेंट लिंक्स का सेक्शन दिया गया है। ऑनलाइन डेट नोटिस पीडीएफ आप जैसे ही इस लिंक पर क्लिक करोगे तो जो यहाँ पर इसकी डेट डिक्लेयर की गई है वो आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। इस लिंक पर क्लिक करते ही इसका कैरियर का पेज ओपन हो जाएगा। yantra India limited का एक कैरियर का पेज है, यहाँ पर आप सेकंड नंबर पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको डेट दे दी गई है। जो यहाँ पर trade apprentice 57 batch short advertisement है। ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पर स्टार्ट होगा, देख सकते हो 1 मार्च 2023 से 30 मार्च 2023 तक इसके लिए ऑनलाइन आवेदन चलेंगे। यहाँ पर आप डेट चेकआउट करने के बाद में जो इसका न्यू नोटिफिकेशन जारी किया गया था वो इस, आप इस लिंक पर क्लिक करके चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर पाँच हज़ार चार सौ अट्ठावन वैकेंसीज निकली थी, जो यहाँ पर देख सकते हो। इसमें उन्नीस सौ चौवालीस नॉन आई टी आई के लिए थी, तीन हज़ार पाँच सौ चौदह आई टी आई के लिए थी। यहाँ पर Trade Apprentice के लिए शॉर्ट विज्ञापन जारी किया गया था। यहाँ पर eligibility कंडीशंस की इंफॉर्मेशन आप चेकआउट कर सकते हो। नॉन आईटीआई कैटेगरी के लिए दसवीं पास, आईटीआई कैटेगरी के लिए दसवीं पास प्लस जिस ट्रेड से आप अप्लाई कर रहे हो उससे आपका आईटीआई सर्टिफिकेट मांगा गया है। एज लिमिट पंद्रह से चौबीस वर्ष है। आवेदन करने के लिए यहाँ पर आपको लिंक दिए गए हैं जहाँ से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अप्रेंटिस रजिस्ट्रेशन भी आपको करना होगा, जो कि यहाँ पर लिंक दिया गया है, यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और जो इससे पहले वाला नोटिफिकेशन था वो आप इस लिंक पर क्लिक करके चेकआउट कर सकते हो, जिसमें पाँच हज़ार चार सौ पचास वैकेंसीज निकली थी। साथ ही साथ अप्रेंटिस ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पोर्टल का भी लिंक है, इस लिंक पर क्लिक करके आप यहाँ से अप्रेंटिस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और साथ ही साथ दोस्तों अप्लाई ऑनलाइन का लिंक है, इस लिंक पर क्लिक करके आप yantra India limited के इस पोर्टल से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। लिंक एक्टिवेट एक मार्च से होगा, तीस मार्च तक आप आवेदन कर सकते हो। बाकी की जानकारी के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हो। yantra India limited की ऑफिशियल वेबसाइट है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली गवर्नमेंट जॉब्स की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं।